Welcome back to the Vaishnavipathshala. Vaishnavipathshala में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में यानी कि चैप्टर नंबर 12 में हम aliwerthy khan के बारे में जानेंगे। हमने पिछले वाले लेक्चर में इसकी पृष्ठभूमि पर चर्चा कर ली थी, यानी बंगाल के नवाब किस प्रकार से आए उस पर हमने जान लिया था। सबसे पहले मुर्शिद कुली खां को पढ़ा था, फिर हमने शुजाउद्दीन को पढ़ा था, उसके बाद सरफराज खां को पढ़ा था। सरफराज खां के बाद आज हम पढ़ने जा रहे हैं aliwerthy khan के बारे में। ठीक है, हमने ये बताया था कि aliwerthy khan और सरफराज खां के मध्य गिरिया का yudd हुआ था, जिसमें aliwerthy khan था वो जीत गया था। और aliwerthy khan जीतने के बाद पूरे जो भी उसके अंदर का दादा था, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उसका एक राजा बन गया था, नवाब बन गया था। तो इसने सरफराज खां को हराने के बाद यानी कि गिरिया के yudd के बाद जब बंगाल, बिहार, उड़ीसा का क्षेत्र संभाला तो उसका काल 1740 से लगा करके 1756 तक चला था। ठीक है, अब हुआ क्या इसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, देखिए aliwerthy khan जो था वो बंगाल राज्य का एक बहुत ही मजबूत शासक था। ठीक है, बहुत मजबूत शासक था, क्योंकि मुर्शिद कुली खां के बाद ही ये एक ऐसा शासक था जो कि बंगाल पर टिका रह सकता था। ठीक है, लेकिन अनफॉर्चुनेट ये टिका नहीं रह पाया, क्योंकि इसके साथ भी बहुत सारा मतलब हो गया था, जिसके कारण ये भी टिका नहीं रह सका और इसकी भी मृत्यु हो गई थी। तो इसके बारे में हम चर्चा करते। देखिए, अभी तक बंगाल का कोई भी वास्तविक शासक नहीं है। ठीक है, मतलब जितने भी लोग आए हैं सब या तो सूबेदारी से आए हैं या तो दीवानी के पद से आए हैं, लेकिन वास्तविक शासक अपने आप को किसी ने नियुक्त नहीं किया है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, अब काल इसका आता है 1740 के 1756 के बीच का इसका काल आता है। ठीक है, अब इस काल में क्या होता है हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। इसी काल में जो मुगल का साम्राज्य था उसका बादशाह जो होता है मोहम्मद शाह रंगीला होता है। मोहम्मद शाह रंगीला होता है। और मोहम्मद शाह रंगीला जो होता है एक विलासी किस्म का आदमी होता है। ठीक है, अब aliwerthy khan तो बंगाल में बैठे हैं और मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला है।
तो मुग़ल बादशाह क्या करेंगे, aliwerthy khan को जब तक कि उसको अनुमति नहीं देंगे कि आप राज सिंहासन संभालो, तब तक क्या ये संभाल सकता है? नहीं संभाल सकता है। हालांकि बंगाल, बिहार, उड़ीसा का क्षेत्र जरूर इसके अंतर्गत आता है, लेकिन मुग़ल बादशाह के द्वारा इसको कोई शासक बनाया नहीं गया है। तो इस चीज़ को पूरा करने के लिए मोहम्मद शाह रंगीला ने, aliwerthy khan ने क्या किया, मोहम्मद शाह रंगीला को घूस दिया, यानी कि नजराना भेजा कि आप उसको वास्तविक शासक बना दो। तो घूस देने पर 2 करोड़ का नजराना भेजा किसको, मोहम्मद शाह रंगीला को aliwerthy khan ने। ठीक है, अब 2 करोड़ का नजराना भेजा तो विलासी टाइप के तो ये है ही है, तो ये तो लप से कहेंगे हमें दे दो। ठीक है, 2 करोड़ का नजराना भेजा और aliwerthy khan वहाँ का वास्तविक शासक बन गया। ठीक है, यहाँ से थोड़ी सी कहानी स्टार्ट होती है इसकी। ये वास्तविक शासक बन गया तो इसके अंतर्गत बंगाल, बिहार और उड़ीसा का क्षेत्र पूरा आ गया। ठीक है, अब क्या हुआ, अब इसके बाद ये वास्तविक शासक बन गया, लेकिन 1740 से 1756 के बीच का जो काल रहा है इसका बहुत ही संघर्षपूर्ण रहा है। इस बीच क्या हुआ, बंगाल, बिहार, उड़ीसा पर दूसरे जो छोटे छोटी शक्तियां थीं उनकी भी नज़रें जा रही थी। जैसे कि 1740 और 1751 के बीच में मराठों ने इन पर रोज़ हमला किया। मतलब ऐसा कोई साल नहीं जाता था जब ये मराठे aliwerthy khan यानी कि बंगाल पर हमला ना करे और पैसा लूट करके ले जाते थे, जिससे aliwerthy khan पूरी तरीके से परेशान हो गया था और ये जान गया था कि हम इससे जीत नहीं पाएंगे, मराठों से पंगा लेना आसान काम नहीं है। हर साल 39 40 से शुरुआत हुआ था, 40, 51, 41, 42, 43, 44, जितने भी साल आए लमसम 11 साल तक इन्होंने आक्रमण करते रहे, करते रहे, करते रहे। लेकिन aliwerthy khan एक कुशाग्र बुद्धि का आदमी था। ठीक है, कुशाग्र बुद्धि का आदमी था भाई, तभी तो अगर मान लो कि मराठों ने आक्रमण किया था तो यहाँ पर क्या हुआ, चलिए इसके हम आगे की बात बताते हैं, फिर इस पॉइंट को हम बताते हैं। मराठों पर आक्रमण किया, इसके बाद क्या हुआ, 1751 में मराठों के उस समय हेड बैठे थे कौन, रघुजी भोसले। रघुजी भोसले जो थे मराठों के हेड बैठे थे। उन्होंने क्या किया, aliwerthy khan से एक संधि कर ली जिसके अनुसार 12 लाख रुपए चौथ मांगी और उड़ीसा का साम्राज्य मांगा कि आप हमको 12 लाख रुपए चौथ, चौथ ही एक कर होता था मराठों की तरफ से, चौथ और सरदेशमुखी दो प्रकार के कर लगते थे। 12 लाख रुपए चौथ मांगा और कहा कि जो तुम्हारे पास उड़ीसा का राज्य है वो हमको दे दो। तो अलीवर्दी ने कहा कि ठीक है हमने दिया। और अच्छा यहाँ पर जब इसने इसको घूस भेजा था, यानी कि मोहम्मद शाह रंगीला को 2 करोड़ का नजराना भेजा था, उसके बाद से aliwerthy khan ने एक भी पैसा नहीं भेजा कि बस हमारा तुम्हारा काम खत्म, हम तो शासक बन ही गए हैं। तो ये बात रघुजी भोसले जानते थे, इसीलिए उन्होंने क्या कहा कि उड़ीसा का जो है साम्राज्य हमको दे दो और 12 लाख रुपए चौथ हमको दे दो। ठीक है, ये बात यहाँ से ख़त्म होती है। अब बात क्या आ गई, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो थी, aliwerthy khan का कोई पुत्र नहीं था, इनके पास पुत्र का अभाव था। अगर मान लो कि इनके पास पुत्र होता तो ये अपने पुत्र को राज सिंहासन पर बैठालते और आगे का कार्य चलता। ठीक है, इनके पास पुत्र नहीं था, इनकी 3 पुत्रियां थीं। ठीक है, जिनका विवाह इन्होंने पहली वाली पुत्री का ढाका में किया, ढाका के नवाब से, दूसरी पुत्री का पूर्णिया के नवाब से और तीसरी पुत्री का पटना के नवाब से किया। अब देखिए, कुशाग्र बुद्धिमत्ता के कारण ही इसने बंगाल, बिहार और उड़ीसा को अपने अंडर में कर लिया था अपनी पुत्रियों का विवाह करके। लेकिन इत्तेफाक की बात यह है कि पुत्रियों का विवाह तो कर दिया, लेकिन कुछ ही सालों में इनके पति की मृत्यु हो गई, इनके भी पति की मृत्यु हो गई, इनके भी पति की मृत्यु हो गई, यानी कि तीनों के पति की मृत्यु हो गई, तो तीनों विधवा जीवन जीने लगी। इसमें से पहली पुत्री का नाम था घसीटी बेगम, दूसरी वाली जो पुत्री थी यानी कि जो पूर्णिया के नवाब से ब्याही थी, उसके पुत्र का नाम था शौकत जंग, उससे एक पुत्र था जिसका नाम था शौकत जंग। और पटना जो तीसरी पुत्री थी उससे एक पुत्र था, उनका नाम था सिराजुद्दीन। ठीक है, सिराजुद्दीन, सिराजुद्दीन sirajuddaula होगा यहाँ पर। ठीक है, sirajuddaula, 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 sirajuddaula. ठीक है, तो अच्छा, शौकत जंग पूर्णिया के नवाब के पुत्र हैं, यानी कि इसकी दूसरी पुत्री का लड़का है। तो aliwerthy khan कौन हुए? नाना। सिराजुद्दीन sirajuddaula के भी कौन हुए? नाना। और घसीटी बेगम तो क्या है? पुत्री ही है। अब यहाँ से क्या होता है, थोड़ा सा ट्विस्ट यहाँ से आ रहा है। अब क्या होता है, आप सुनते जाइए, ठीक है, क्योंकि हमारे पास स्पेस की प्रॉब्लम है तो हम इतना लिख नहीं सकते हैं, इसलिए आप सुनते जाइए। अब क्या हुआ, यहाँ से थोड़ा सा ट्विस्ट, ठीक है, sirajuddaula को aliwerthy khan ने क्या किया, बना दिया क्या, अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर दिया कि आने वाले समय में ये हमारा उत्तराधिकारी होगा। और यहाँ से क्या होता है, जो aliwerthy khan थे इनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, पेचिश के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। तो मृत्यु होने के बाद इनका जो पद है वो sirajuddaula को मिल जाता है। तो sirajuddaula को जब इनका पद मिल गया तो इससे शौकत जंग नाराज होता है। शौकत जंग इसलिए नाराज होता है क्योंकि आप अगर उसके नाना हो, sirajuddaula के नाना हो, तो मेरे भी तो नाना हो, हमको क्यों नहीं दिया, ठीक है। और पहली पुत्री जो घसीटी बेगम थी, ये भी थोड़ा सा रुष्ट हो जाती है, ये भी उत्तराधिकार के लिए लड़ाई करती है। और इसकी मदद कौन करते हैं, इसके दीवान होते हैं राजबल्लभ और कृष्ण बल्लभ। तो राजबल्लभ और कृष्ण बल्लभ के द्वारा इसकी सहायता की जाती है कि दीवान का पद हमको मिल जाएगा अगर आप हमारी सहायता करोगे। तो घसीटी बेगम, शौकत जंग दोनों मिल जाते हैं और sirajuddaula के खिलाफ yudd करते हैं। अब देखिए sirajuddaula तो अकेले आ गए, ठीक है। अच्छा, हम ऊपर का कुछ साफ कर दें, ठीक है, ऊपर का साफ कर दें तो हमें खुद थोड़ा सा लिखने में समस्या कम होगी, ठीक है। बस एक मिनट, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ से क्या हुआ, sirajuddaula, ठीक है, sirajuddaula पर तीन शक्तियां आक्रमण कर रही हैं। कौन कौन? एक तो घसीटी बेगम हो गई, दूसरे शौकत जंग हो गए, और इसका फायदा उठा करके अंग्रेज भी कहाँ पीछे रहने वाले थे, अंग्रेज भी आ गए। इन तीनों ने मिल करके क्या किया, sirajuddaula के खिलाफ yudd छेड़ दिया। तो sirajuddaula के खिलाफ yudd छेड़ दिया तो याद रखिएगा इनके बीच में yudd होता है मनिहारी का yudd. कौन सा yudd? मनिहारी का yudd. मनिहारी का yudd कहोगे कब? 1756 में। 1756 में मनिहारी का yudd होता है। शौकत जंग की मृत्यु होती है, अंग्रेज वहाँ से धीरे से निकल लेते हैं। अब घसीटी बेगम के जो दो दीवान थे, कौन? राजबल्लभ और कृष्ण बल्लभ, ये दोनों क्या करते हैं, इसका कोष जो होता है वो लूट करके भाग जाते हैं। देखिए घसीटी बेगम का जो कोष था, राजबल्लभ और कृष्ण बल्लभ जो कह रहे थे कि हम तुमको रानी बनाएंगे, वो इसका कोष लेकर के भाग जाते हैं, कोष खाली कर दिया। शौकत जंग हार गए। तो शौकत इनके बीच मनिहारी का yudd हुआ, अंग्रेज चले गए, यानी कि पूरी तरीके से sirajuddaula विजयी हुआ और sirajuddaula उत्तराधिकार के पद पर बैठ गया। ठीक है, इतनी बात आई समझ में। अब sirajuddaula जब पदवी पर बैठ गया, कुर्सी पर बैठ गया, अब देखिए क्या होता है। ठीक है, मनिहारी का yudd हो गया, sirajuddaula कुर्सी पर बैठ गया और अब राज हो गया sirajuddaula को। तो sirajuddaula जो था अपने नाना aliwerthy khan के रास्ते पर चलता था। वो ये aliwerthy khan का कहना था कि कभी भी अंग्रेज़ों को किलेबंदी मत करने देना, ठीक है, इनको अपनी सीमा तक रखने देना, क्योंकि उसने एक कथन कहा था कि अगर अंग्रेज़ों को हम ना छेड़ें तो ये हमको शहद देंगे, और अगर हम अंग्रेज़ों को छेड़ देते हैं तो ये हमको काट काट के काट काट के काट काट के मार डालेंगे। ये aliwerthy khan का कथन था। ठीक, इतनी बात आई समझ में। अब सिंहासन किसका हो गया? sirajuddaula का। sirajuddaula का यहाँ से समय आ गया। sirajuddaula ने 1756 से 1757 तक ही राज किया और ये ख़त्म हो गया। चलिए कोई बात नहीं, इसने एक साल राज किया, लेकिन बहुत ही कुशाग्र बुद्धि का शासक ये था, क्योंकि इसने ट्रेनिंग अपने नाना aliwerthy khan से ली हुई थी। अब इसी बीच होता क्या है, इसी बीच क्या होता है, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में, यूरोप में, कहाँ? यूरोप में एक सप्तवर्षीय युद्ध छिड़ जाता है। सप्तवर्षीय युद्ध छिड़ जाता है यूरोप में। तो यूरोप से ये खबर आती है कि अंग्रेजों को और फ्रांसीसियों को आपस में ये अनुमति मिल जाती है कि आप जहाँ भी पूर्वी देशों में राज कर रहे हैं या फिर व्यापार कर रहे हैं, आप वहाँ पर किलेबंदी कर लो, क्योंकि हो सकता है कि अंग्रेज़ तुम पर आक्रमण कर दें और हो सकता है कि फ्रांसीसी तुम पर आक्रमण कर दें। तो इन दोनों ने क्या किया, अपने अपनी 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 जितनी भी कोठियाँ थी धीरे धीरे किलेबंदी बनाना स्टार्ट कर दिया। अब बंगाल में ये लोग किलेबंदी बना रहे थे तो उससे sirajuddaula नाराज़ होगा कि नहीं होगा? ऑफकोर्स होगा। तो यहाँ पर क्या किया, sirajuddaula ने अंग्रेज़ों को समझाया और फ्रांसीसियों को समझाया। फ्रांसीसी तो समझ गए, इन्होंने कहा ठीक है भैया हम किलेबंदी नहीं करेंगे। जो पाँचवें नंबर पर आए थे इन्होंने कहा ठीक है भैया हम किलेबंदी नहीं करेंगे, लेकिन अंग्रेज कहते हम तो किलेबंदी करेंगे, तुम्हें जो करना है वो कर लो। ठीक है, sirajuddaula इससे नाराज़ हो गया। एक पॉइंट तो ये रहा। दूसरा पॉइंट ये रहा कि जो घसीटी बेगम के दीवान थे राजबल्लभ और कृष्ण बल्लभ, हमने बताया राजकोष लेकर के फुर्र हो गए थे, उड़ गए थे, वो भागते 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 कहाँ पहुँचे? अंग्रेज़ों के पास। ठीक है, तो अंग्रेज़ों के पास जब पहुंच गए थे तो sirajuddaula को इसकी खबर हो गई थी कि ये दोनों भाग करके अंग्रेज़ों के पास गए हैं। sirajuddaula ने कहा कि तुम ये जो राजबल्लभ और कृष्ण बल्लभ को लिए हो इनको हमें दे दो, यानी कि जो दीवान तुम्हारे पास भाग के गए हैं उनको हमें वापस दे दो। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये रहा। तीसरा पॉइंट इसमें एक था दस्तक।
दस्तक 1717 में फर्रुख सियर ने एक दस्तक नामक पत्र जारी किया था, जिसके आधार पर अंग्रेज क्या कर सकते थे, उसको ले जा करके कहीं पर भी व्यापार कर सकते थे, उससे उनको व्यापार करने में कर की मुक्ति मिल जाती थी। एक इस तरीके से पेपर होता था, उस पर उनका जो फरमान होता था शहंशाह का लिखा होता था, और उस कागज़ को क्या करते थे, दस्तक का जाली प्रयोग करते थे। भाई आप ले जा करके दस्तक दिखा दो तो आपको कर से मुक्ति मिल जाएगी। जैसे कि टोल टैक्स पड़ता है तो टोल टैक्स मान लो ये जय गए तो अगर वो दस्तक दिखा दिया तो आपको किसी प्रकार का कर नहीं देना है। तो ये लोग क्या कर रहे थे, दस्तक की जाली कॉपियाँ बना रहे थे। जाली कॉपियाँ बना करके जो अपने नीचे के लोग होते थे, कर्मचारी होते थे, उनको बेच देते थे। तो वो जो छोटे छोटे कर्मचारी होते थे वो अपने स्तर पर व्यापार करने लगे थे और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने लगे थे। मतलब जो नवाब का दस्तक था उसका जाली प्रयोग कर रहे थे। तो ये तीन घटनाओं की खबर sirajuddaula को पड़ गई थी। तो sirajuddaula इन तीन घटनाओं से बहुत गुस्से में था अंग्रेज़ों के प्रति। अब जब उसने मना किया था कि आप किलेबंदी ना करो, फिर भी वो किलेबंदी करते जा रहे थे, दीवानों को वापस नहीं किया, दस्तक का जाली प्रयोग कर रहे थे। तब इसने गुस्से में आकर के क्या किया, कासिम बाजार पर इसने पहला आक्रमण बोल दिया। कासिम बाजार पर पहला आक्रमण बोल करके कासिम बाजार को जीत लिया। दूसरा आक्रमण इसने फोर्ट विलियम पर किया। कहाँ किया? फोर्ट विलियम पर, जहाँ ये किलेबंदी अपनी करना करे हुए थे वहाँ पर आक्रमण किया। और वहाँ पर जब किलेबंदी कर रहे थे तो वहाँ के दो गवर्नर थे, वो इनके खिलाफ लड़ रहे थे। एक का नाम था ड्रिक और एक का नाम था क्या, मिंचन। ये दोनों आपस में sirajuddaula के खिलाफ लड़ रहे थे, लेकिन sirajuddaula बहुत गुस्से में था। एक आक्रामक सेना लेकर के गया था फोर्ट विलियम पर। गवर्नर ड्रिक और मिंचन को मारा, खूब मारा, लथेर लथेर के मारा कि दोनों मजबूर हो गए आत्मसमर्पण करने के लिए। ठीक है, और ये दोनों भाग के चले गए कहाँ, फुंटा नामक द्वीप पर ये चले गए। कहाँ चले गए? फुंटा नामक द्वीप पर ये भाग के चले गए और वहाँ पर शरण ली। अब क्या हुआ, अब फोर्ट विलियम पर अधिकार किया, कासिम बाजार पर अधिकार किया, लेकिन जब ये आत्मसमर्पण किए थे तो इसी बीच में लड़ाई देखो जारी थी, लड़ाई जारी थी। जब ये दोनों भाग करके चले गए तो उसी में लड़ाई चल रही थी। तो उसी में क्या हो रहा था, एक हॉलवेल नामक व्यक्ति था, हॉलवेल नामक, ठीक है, हॉलवेल नामक व्यक्ति था। हॉलवेल नामक व्यक्ति ने इसका मोर्चा लिया। समझ में आ रही ना बात? ठीक है, हॉलवेल के अब नेतृत्व में लड़ाई होने लगी। ठीक है, यहाँ से ये बात आई कि फोर्ट विलियम पर इसने आक्रमण किया, ड्रिक और मिंचन दोनों भाग गए, लेकिन हॉलवेल ने मोर्चा संभाला और उसके नेतृत्व में लड़ाई होना स्टार्ट हो गई। अब देखिए आगे की घटना क्या होती है। ठीक है, इसको हम थोड़ा सा इरेज करते हैं, अब आपको आगे की घटना समझ में आएगी। ठीक है, अब फोर्ट विलियम पर अधिकार, फोर्ट विलियम पर भागती हुई सेना जा रही है और हॉलवेल उधर से लड़ाई कर रहा है और sirajuddaula की विशाल सेना इधर से लड़ाई कर रही है। इन लोगों ने क्या किया, फोर्ट विलियम में ही 18 बाई 14 के कमरे में, हॉलवेल भी उसमें था, 18 बाई 14 के कमरे में इतिहासकारों का ये कहना है कि 147 लोगों को sirajuddaula ने ठूंस ठूंस कर ठूंस ठूंस कर ठूंस ठूंस कर भर दिया और उस कमरे में किसी प्रकार का एक भी रोशनदान नहीं था, रोशनी की एक भी कण नहीं जा सकती थी। तो ऑक्सीजन का अभाव हो जाएगा ना वहाँ पर, भाई जीने के लिए ऑक्सीजन गैस चाहिए, तो वहाँ पर ऑक्सीजन का अभाव हो जाएगा। ऑक्सीजन के अभाव से क्या हुआ, वहाँ पर धीरे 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 लोग मरते गए मरते गए और बताते हैं कि केवल 21 लोग वहाँ से वापस निकले। अब बताइए 18 बाई 14 के कमरे में क्या इतने लोग रह सकते हैं? ठीक है, लेकिन विचारकों का मत है कि ऐसा हो सकता है। ऐसा इसलिए माना गया है क्योंकि ये जो 21 लोग बच करके आए थे, इसी में एक हॉलवेल भी था। कौन था? इसी में एक हॉलवेल भी था। तो हॉलवेल जब इससे बच करके आया था तो अपनी एक पुस्तक इसने लिखी थी, एलाइव वंडर। क्या लिखी थी? A alive wonder. A alive wonder अपनी किताब में इसने ये बताया था कि 21 लोग जो बच कर के आए थे, यानी कि पूरी उसको उस घटना का वर्णन किया था। तो इस घटना को ही हम कहते हैं काल कोठरी घटना। ठीक है, इस घटना को ही कहते हैं काल कोठरी घटना। बड़ा कंफ्यूजन होता है, इसी को इंग्लिश में हम बोलते हैं blackholetragedy. Blackholetragedy, भी इसको बोला जाता है। ठीक है, तो यहाँ से चलो काल कोठरी घटना हो गई, blackholetragedy हो गई, यहाँ पर HOLE होगा, blackholetragedy की घटना हो गई। तो इस घटना को ध्यान रखिएगा, sirajuddaula ने जिस कमरे में उनको बंद किया था इसी को बोला जाता है blackholetragedy. ठीक है, ये तो कहाँ हो रहा था सब? फोर्ट विलियम में हो रहा था, कलकत्ता में हो रहा था, पश्चिम बंगाल के अंदर हो रहा था। लेकिन हमने आपको बताया हुआ था कि अंग्रेज़ों की और फैक्ट्रियां भी तो लगी हुई थी। ठीक है, अंग्रेज़ों की और फैक्ट्रियां भी तो लगी हुई थी, जैसे कि एक मद्रास में थी, और एक कहाँ थी? मुंबई में थी, सूरत में भी कुछ फैक्ट्रियाँ लगी हुई थी, लेकिन मद्रास में एक बड़ा मुख्यालय था इनके पास। तो यहाँ से क्या हुआ, ये खबर पहुँची कहाँ? मद्रास में। ये खबर कहाँ पहुँची? मद्रास में। तो मद्रास में जो अंग्रेजी लोग बैठे हुए थे, अंग्रेज लोग बैठे हुए थे, इन्होंने कहा कि हमारी जाति के प्रति इतना बड़ा उपद्रव, मतलब एक राजा की इतनी औकात हो गई कि इतना बड़ा उपद्रव कर दिया हमारे लोगों को, इसने इस बेरहम से मारा है, इतनी बेरहमी से मारा है, क्योंकि हॉलवेल ने बोल दिया था वहाँ पर कि ये एक नरसंहार व्यक्ति है, ये बहुत ही क्रूअल किस्म का आदमी है। तो मद्रास में बैठे जो लोग थे यहाँ पर इनको पता चला। अब क्या लगता है आपको, क्या ये गुस्सा नहीं करेंगे कि इनके लोगों को एक छोटे से कमरे में बंद करके मार दिया और केवल 21 लोग वहाँ से बचे, छोटे बच्चे बूढ़े सब उसी में थे, क्योंकि भाई फोर्ट विलियम एक बहुत विशाल किला था, उसमें जितने लोग थे सबको उसने भर दिया था। तो मद्रास में बैठे लोगों को इस चीज़ की कानों कान खबर लगी, ठीक है, खबर लगी। तो क्या ये चुप बैठने वाले थे? नहीं बैठने वाले थे। इन लोगों ने क्या किया, अब देखिए मद्रास से लगा हुआ क्या है, दो इलाके हैं, एक तो ये वाला, ठीक है, ये वाला इलाका है जहाँ पर जल ही जल है, और एक ये है, ये थल वाला इलाका है, ये थल वाला इलाका है और ये जल वाला इलाका है, ठीक है। तो हुआ क्या, यहाँ से दो व्यक्ति आए, दो व्यक्ति आए, कौन चले? एडमिरल वाटसन और लॉर्ड क्लाइव, ठीक है। एडमिरल वाटसन, अभी हम केवल क्लाइव कहेंगे, एडमिरल वाटसन और क्लाइव, ठीक है, एडमिरल वाटसन और क्लाइव। थल के रास्ते से कौन गया? क्लाइव, और जल के रास्ते से कौन गया? Watson, admiral Watson, admiral Watson. अच्छा, यहाँ से हम आपको एक बात बता दें, हमने बताया कि इसने क्या किया था, आज जब कलकत्ता पर अधिकार किया था, कलकत्ता पर आक्रमण किया था, तो कलकत्ता का नाम बदल करके इसने रख दिया था अलीनगर, अलीनगर, ठीक है, इसने नाम बदल करके क्या रख दिया था? अलीनगर। अब अलीनगर इसने नाम रख दिया। इधर से थल की तरफ से चले क्लाइव और जल की तरफ से चले कौन? एडमिरल वाटसन। अब एडमिरल वाटसन और लॉर्ड क्लाइव दोनों तरफ से आ रहे हैं। अब बताइए sirajuddaula आपस में घिरेंगे कि नहीं घिरेंगे? एक विशाल सेना आ रही थी, ठीक है। अब sirajuddaula ये देख करके पागल हो गए कि अब तो हम पक्का हार जाएंगे, ठीक है। एक विशाल सेना बढ़ती चली आ रही थी, तो sirajuddaula को ये लग रहा था कि अब तो हम हार गए, अब हमको कोई बचाने वाला नहीं है।
इधर से तुरंत अंग्रेजों का एक फरमान आया कि हमारी तरफ से आप संधि कर लो, ठीक है। तो संधि करी गई, तो उस संधि का नाम रखा गया अलीनगर की संधि। क्या रखा गया? अलीनगर की संधि, क्योंकि sirajuddaula को लग रहा था कि अब हम पक्का हार जाएंगे, इससे बढ़िया है कि इनसे हम संधि कर लेते हैं। तो दोनों के बीच में एक अलीनगर की संधि होती है। अलीनगर की संधि में देखिए क्या क्या होता है। सबसे पहली उसने क्या कहा, सबसे पहला कहा कि जितना भी हम व्यापार कर रहे हैं, ठीक है, जितना भी हम व्यापार कर रहे हैं वो कैसा होना चाहिए? कर मुक्त होना चाहिए। हमको पूरी तरीके से कर मुक्त व्यापार करने की आज्ञा दे दो, ठीक है। दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा कि जो दस्तक है, हम जाली छाप रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन दस्तक पर कोई रोक ना लगाओ, दस्तक पर कोई रोक नहीं, दस्तक पर कोई रोक ना हो, दस्तक पर कोई रोक ना हो। तीसरा पॉइंट इन्होंने कहा कि जितनी तुमने हमारी क्षतिपूर्ति की है, जितनी तुमने हमें क्षति पहुंचाई है उसकी पूर्ति करो, यानी कि हमको क्षतिपूर्ति वापस करो, क्षतिपूर्ति दो। क्षतिपूर्ति का मतलब एक पैसा होता है जो कि उनका बर्बाद हुआ है, तो वो पैसा हमको दो। चौथी इन्होंने बात कही कि कलकत्ता की हमको किलेबंदी करने दो, कलकत्ता की किलेबंदी करने दो, कलकत्ता की किलेबंदी करने दो। और पांचवा इन्होंने कहा, जो सबसे मुख्य पॉइंट था, इन्होंने कहा कि हमको बंगाल में भी सिक्के चलाने की आज्ञा दे दो, यानी कि सिक्के ढालने की अनुमति दे दो। क्या कहा? सिक्के ढालने की अनुमति दे दो। तो पांच प्रकार की शर्तें sirajuddaula के पास रखी। कहा कि अगर आप ये करने को तैयार हो तब तो ठीक है, वरना हम आ रहे हैं तुम्हारे साम्राज्य को नष्ट करने। जो तुमने BBU का साम्राज्य लेकर के रखा है बंगाल, बिहार, उड़ीसा को, उसको हम नष्ट करने आ रहे हैं। तो sirajuddaula ने इनकी पांचों चीज़ों को मान लिया, पांचों चीज़ों को मान लिया और इनके बीच में हो गई अलीनगर की संधि। वो पांच चीज़ें एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूँ। व्यापार कर से मुक्ति हमको प्रदान कर दो, जो दस्तक हमको तुमने दिया है फर्रुख सियर की मदद से, उस पर भी कोई प्रकार की रोक न लगाओ, जो क्षतिपूर्ति हमको वापस करो, जो तुमने हमारा नुकसान किया, जो क्षति की है उसकी हमें क्षतिपूर्ति दो, और कलकत्ता की किलेबंदी करने का हमको अधिकार दे दो और सिक्के ढालने की अनुमति दे दो। ठीक है, तो यहाँ तक sirajuddaula का काल आता है। ठीक है, अब हम आगे के नेक्स्ट वीडियो में plassey के yudd को पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ से हमारा जो जितनी भी plassey के yudd की पृष्ठभूमि थी वो तैयार हो चुकी है। अब केवल एक साल उसी में आ ही चुके हैं, plassey के yudd की पृष्ठभूमि पूरी रूप से तैयार हो चुकी है। तो आप हमारे नेक्स्ट वीडियो में मिलिए, हम आपको plassey के yudd को ज़रूर बताएंगे। ठीक है, सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, हमें ऐसा लग रहा है समझ में आ रहा है आपको, तो हम ये कहना चाहते हैं कि आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर कीजिए। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल और अपने फ्रेंड्स को भी रेफ़र कीजिए, आपके पास जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं उन पर भेजिए। ठीक है, हम आपको ऐसे ही अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग फैक्ट बताते रहेंगे और पूरी जीएस को बहुत ही मक्खन के तरीके सॉल्व कराएंगे। आप किसी प्रकार की चिंता मत कीजिए। ठीक है, तो हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद, जय भारत, thank you.